उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय के इस ऑनलाइन पाठ्यक्रम अभिविन्यास परामर्श सत्र में आप सभी शिक्षार्थियों का स्वागत है। मैं प्रोफेसर Ruchi Bajpai इस विश्वविद्यालय की मानविकी विद्या शाखा के अंतर्गत हिंदी विषय में आचार्य के पद पर कार्यरत हूँ और आज हम लोग इस विश्वविद्यालय के हिंदी के बीए पाठ्यक्रम DCEHI 102 या CSSHI 106 जो एकल विषय स्नातक प्रमाण पत्र पाठ्यक्रम है और अनुवाद में स्नातकोत्तर डिप्लोमा PGDT का पेपर 05 और UGHI जो बीए का पेपर 06 का ओल्ड वाला, ये इस पाठ्यक्रम के विषय में चर्चा करने जा रहे हैं और इस प्रश्न पत्र का नाम है Hindi Bhasha Itihas aur Vartman. यह प्रश्न पत्र Hindi Bhasha का एक बहुत महत्वपूर्ण पाठ्यक्रम है और ये इसमें बीए के पाठ्यक्रम में विषय केंद्रित वैकल्पिक पाठ्यक्रम के रूप में लगा हुआ है, एकल विषय स्नातक में भी हिंदी में लगा है, अनुवाद में स्नातकोत्तर डिप्लोमा में, और इसके अलावा इसकी कुछ इकाइयाँ इतनी समावेशी हैं कि MAHI 103 या MAHI 3 ओल्ड जो भाषा विज्ञान हिंदी भाषा एवं लिपि का प्रश्न पत्र है, उसके पहले खंड भाषा विज्ञान की इकाई 1, 7, 15, 16 और उसके दूसरे खंड हिंदी भाषा एवं लिपि की इकाई 1, 2, 3, 4 तथा 7 पर भी इस प्रश्न पत्र में पर्याप्त सामग्री विद्यमान है। अतः MAHI की इन इकाइयों को भी यहाँ इस चर्चा के आधार पर समझा जा सकता है। अब हम लोग जिस प्रकार से पाठ्यक्रम में खंड और इकाइयों का संयोजन है, और अगर बेहतर होगा कि आप लोग पाठ्यक्रम को भी सामने रख के इस विषय पर चर्चा में भाग लें। जो हम, हम लोग पाठ्यक्रम के हिसाब से एक नियम एक क्रम बनाते हुए चलते हैं। तो Hindi Bhasha Itihas aur Vartman में सबसे पहले खंड है भारत की भाषाएं और हिंदी, और इसके अंतर्गत कई उपविभाजन हैं जिनमें भारत की भा, भाषाएं और भारोपीय परिवार है। सबसे पहले तो भाषा की परिभाषा है, फिर भारतीय भाषाएं और भारोपीय परिवार है, फिर भारतीय आर्य भाषाओं के बारे में और हिंदी भाषा। तो पहले इस खंड पे चलते हैं, भारत की भाषाएं और हिंदी, जिसमें पहली इकाई है भाषा की परिभाषा। भाषा हम जानते हैं कि एक ध्वनि प्रतीकों की संरचनात्मक व्यवस्था है अगर परिभाषा की दृष्टि से देखें तो ब्लॉक और ट्रेगर ने अपनी परिभाषा में कहा है कि language is a system of arbitrary vocal symbols by means of which a social group communicates. अर्थात भाषा यादृच्छिक ध्वनि संकेतों की वह संरचनात्मक व्यवस्था है जिसके माध्यम से कोई सामाजिक समूह आपस में अंतःक्रिया करता है। तो इस परिभाषा से कुछ बातें स्पष्ट होती हैं कि भाषा ध्वनि संकेतों की एक व्यवस्था है। जो हमारी वर्तनी होती है उसमें वर्णमाला के अक्षर होते हैं, उनसे बने हुए शब्द होते हैं और शब्द जो ध्वनि संकेत होते हैं हमारे, जो वर्णमाला के ध्वनि प्रतीक होते हैं और उनका जो उच्चारण होता है वो हर भाषा में अलग अलग होता है, हर भाषा के ध्वनि चिन्ह अलग अलग होते हैं। इसमें कोई तार्किक व्यवस्था नहीं होती, वो उन प्रतीकों को वैसी ध्वनि मान लिया जाता है और इन ध्वनियों से बने हुए जो शब्द होते हैं उनका भी कोई ऐसा मूल संबंध नहीं होता जो हर भाषा में समान हो, क्योंकि अगर ऐसा होता तो सभी भाषाओं के शब्द समान होते। तो ये यादृच्छिक संबंध है, इसलिए भाषा यादृच्छिक ध्वनि संकेतों की संरचनात्मक व्यवस्था है। और मनुष्य चूँकि एक सामाजिक प्राणी है, वह समाज में ही रहता है और समाज में ही उसे अपने संबंधों का निर्वाह करना होता है और वो संप्रेषण के लिए, एक दूसरे से अपने विचारों के आदान प्रदान के लिए, शिक्षा के लिए और अपनी संस्कृति की पीढ़ी दर पीढ़ी अभिव्यक्ति के लिए, हस्तांतरण के लिए भाषा का प्रयोग करता है। और भाषा के ही माध्यम से कोई समाज विकास को प्राप्त करता है, ज्ञान विज्ञान का पीढ़ी दर पीढ़ी प्रचलन होता है और किसी संस्कृति का विकास होता है। तो इस प्रकार से भाषा यादृच्छिक ध्वनि संकेतों की संरचनात्मक व्यवस्था है जिसके माध्यम से कोई सामाजिक समूह आपस में अंतःक्रिया करता है। तो ये जो संप्रेषण के रूप में भाषा है, इसके अगर संप्रेषण पक्ष को देखा जाए तो हम तीन तरह से भाषा के संप्रेषण को देखते हैं। एक तो संप्रेषण के रूप में जहाँ इसमें ये ध्वनि संकेतों का कोडीकरण और विकोडीकरण होता है। दूसरे सामाजिक व्यवहार के रूप में हम भाषा को देखते हैं और तीसरा भाषा एक संरचना है। तो भाषा को संप्रेषण के रूप में जब हम देखते हैं तो इसमें तीन चीज़ें होती हैं कि एक तो वक्ता होता है जो कि एक कोई बात कहता है, दूसरा श्रोता होता है जो कि उसे ग्रहण करने वाला होता है, सुनता है श्रोता, और तीसरा वो बात जो वो कहता है। तो इसमें एक हर भाषा की जो व्यवस्था होती है तो उसमें वक्ता जिस कोडीकरण का प्रयोग करता है, जिस आधार पे कोडीकरण वो करता है, मतलब जो बात अपनी कहता है उसका, उसी का, उस उस भाषा की उस व्यवस्था के अंतर्गत ही विकोडीकरण करके श्रोता उसको समझता है। तो उसमें कुछ ऐसा तत्व होना चाहिए वक्ता और श्रोता के परस्पर इस भाषिक आदान प्रदान में कि कि वो समझ में आना चाहिए, उसको कोई ऐसा प्रयोजन परक वाक्यार्थ कुछ शब्दों और अर्थ होने चाहिए। तो ये संप्रेषण के रूप में भाषा की स्थिति है। सामाजिक व्यवहार के रूप में भाषा को हम इस रूप में देखते हैं कि मनुष्य जो सामाजिक प्राणी के रूप में जो भी वाक व्यवहार करता है, मौखिक रूप में या लिखित रूप में, वो भाषा के माध्यम से करता है। तो इसलिए समाज में मनुष्य को जिन जिन प्रयोजनों में भाषा का प्रयोग करना पड़ता है, भाषा के उतने ही विविध प्रकार के हमें रूप मिलते हैं, जैसे मौखिक भाषा, लिखित भाषा, बच्चों की भाषा, प्रशासनिक भाषा, विधि की शब्दावली, मतलब भाषा जिन जिन प्रयोजनों में व्यवहार में लाई जाती है उसके उतने ही रूप हो जाते हैं और उसके अनुसार उसकी शब्दावली अलग होती है। वैज्ञानिक शब्दावली में जैसे पारिभाषिक शब्दों की प्रधानता होती है, सामाजिक शब्दावली में संस्कृति, धर्म, दर्शन इत्यादि संबंधित शब्द होते हैं। इस प्रकार से सामाजिक व्यवहार के रूप में भाषा का स्वरूप सामने आता है। तीसरा हम संप्रेषण परक जो भाषा होती है उसका रूप देखते हैं भाषा संरचना के रूप में। भाषा संरचना से तात्पर्य भाषा के विभिन्न स्तरों से है कि कोई भाषा प्रारंभ में पहले ध्वनि, फिर उससे बने हुए शब्द, शब्दों से वाक्य में शब्दों को जब संयोजित किया जाता है तो शब्दों के साथ जो परसर्ग इत्यादि का प्रयोग होता है तो वह रूप कहलाता है। जैसे राम ने रावण को मारा, तो राम तो एक शब्द है और जब ने उसके साथ परसर्ग लग जाता है तो राम ने, तो इस वाक्य में राम ने को रूप कहेंगे। तो शब्दों के साथ परसर्ग जब जुड़ते हैं तो वो रूप कहलाते हैं। तो पहले ध्वनि संरचना, शब्द संरचना, रूप रचना, तत्पर वाक्य रचना। वाक्य रचना में भी जो कर्ता होता है, कर्म होता है और क्रिया होता है, इनका एक निश्चित क्रम होता है भाषा में। जो Hindi Bhasha में क्रम है, ज़रूरी नहीं है कि अंग्रेजी में भी वही क्रम हो, उसमें भिन्न भी हो सकता है, लेकिन हर तो ये भाषा संरचना पर निर्भर करता है कि उसमें वाक्य में शब्दों का, परसर्गों का, क्रिया का, कर्ता का जो क्रम होता है। तो भाषा संरचना इसी प्रकार से वाक्य के बाद फिर एक प्रोक्ति का स्तर होता है। प्रोक्ति मतलब किसी बात को कहने के लिए जितने वाक्यों का प्रयोग किया जाता है, जितने वाक्यों में वो बात समाप्त होती है, उतने भाग को उसको प्रोक्ति कहा जाता है। तो ध्वनि, शब्द, रूप, वाक्य और प्रोक्ति ये भाषा संरचना के विभिन्न स्तर होते हैं। अब एक बात इसमें भाषा संप्रेषण में और बताना आवश्यक है कि इसमें कुछ व्यवधान भी होते हैं। जैसे मौखिक भाषा, यदि दो वक्ता और श्रोता दो लोग आपस में बात कर रहे हैं, तो यदि वहाँ शोरगुल है, कोई भीड़ वाले स्थान पे बात हो रही है, तो इस इससे वक्ता और श्रोता को श्रोता को समझने में और वक्ता को अपनी बात समझाने में जो व्यवधान उपस्थित होता है उसको माध्यम व्यवधान कहते हैं। और एक प्रकार का वो व्यवधान होता है कि श्रोता यदि भाषा संरचना का ठीक प्रकार से इस्तेमाल नहीं कर रहा है, शब्दों का वर्तनी का गलत प्रयोग कर रहा है, तो वो एक प्रकार से वो भी व्यवधान होता है, तो वो संरचनात्मक व्यवधान कहलाता है। अब हम लोग आते हैं भारतीय भाषा और भारोपीय परिवार के बारे में चर्चा करते हैं। अभी हम लोगों ने भाषा के बारे में जाना कि भाषा यादृच्छिक प्रतीकों की व्यवस्था है, तो इसका मतलब है कि जो संसार की विभिन्न भाषाएं हैं उनमें प्रतीकों की व्यवस्था या शब्दों का जो बनावट उनकी होगी या वाक्यों का जो गठन होगा वो अलग-अलग तरह से है। तो इसलिए विश्व की भाषाओं को भाषा वैज्ञानिकों ने कुछ परिवारों में बांटा है और इसका आधार यह संकल्पना रही है कि कोई मूल भाषा होगी और उसके बोलने वाले किसी समय में एक जगह पर रहते होंगे। लेकिन जब भौगोलिक विस्तार हुआ, सभ्यता का विस्तार हुआ, तो लोग जो अलग-अलग जगह जाके बस गए और सात महाद्वीप माने जाते हैं जैसे, तो जब अलग-अलग जगह जाके बस गए, वहाँ की जलवायु, वहाँ की सांस्कृतिक विशेषताएं, तो सामाजिक विशेषताएँ तो धीरे धीरे भाषा आप, आपस में जो एक भाषा के बोलने वाले लोग थे, उनमें, उनकी भाषा में कुछ परिवर्तन आ गया और दूर दूर रहने वालों की भाषा एक दूसरे के प्रति दूर होती गई। तो इस आधार पर एक ही मूल की भाषाओं को एक जैसा मानते हुए भाषा परिवार बनाए गए मतलब कल्पित किए गए। तो विश्व के प्रमुख भाषा परिवार हैं कुल दस के आसपास भाषा परिवार हैं, जिनमें भारोपीय या भारत यूरोपीय परिवार, भाषा परिवार, सेमेटिक हेमेटिक परिवार, सूडानी भाषा परिवार, यूराल अल्टाइक, द्रविड़ भाषा परिवार, चीनी तिब्बती परिवार, ऑस्ट्रो एशियाटिक परिवार, मलय पॉलिनेशियन परिवार और अमेरिकी भाषाएँ। इस प्रकार के अनेक भाषा परिवार हैं। तो जो Hindi Bhasha है हमारी, वह भारोपीय भाषा परिवार के अंतर्गत आती है। भारोपीय भाषा परिवार विश्व का एक प्रमुख भाषा परिवार है और जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि भारत और यूरोप की कुछ भाषाएँ इसके वर्ग इस वर्ग में आती हैं। इन्हें जो भारतीय भाषाएँ हैं उन्हें भारतीय आर्य भाषाएँ कहते हैं। और ये जो भारोपीय परिवार इसके अंतर्गत संस्कृत, लैटिन, ग्रीक आदि एक तो प्राचीन भाषाएँ आती हैं और दूसरे हिंदी, अंग्रेजी, फ्रांसीसी, जर्मन, फारसी आदि आधुनिक भाषाएँ आती हैं। तो इन भाषाओं के एक परिवार में होने का आधार इनकी शब्दावली और वाक्य स्तर का साम्य है, जो एक मूल भाषा से निकलने के कारण विरासत से इनको प्राप्त हुआ है। और ये हम जानते ही हैं, सुना भी है कि संस्कृत को आधुनिक भारतीय भाषाओं की जननी कहा जाता है। और हिंदी, पंजाबी, गुजराती, मराठी ये सब भगिनी या सहोदरा भाषाएँ हैं, क्योंकि इनमें संस्कृत की शब्दावली मिलती है, इनकी वाक्य रचना, रूप रचना इत्यादि में संस्कृत से इन लोगों ने, इन भाषाओं ने दाय ग्रहण किया है। तो ये जो भारोपीय परिवार है, इसको मूलतः दो वर्गों में भी विभाजित किया गया और इन वर्गों में विभाजित करने का आधार ये है कि एक शतम शब्द है जो कुछ भाषाओं में, यूरोपीय भाषाओं में वो शत शब्द को का से कहा जाता है। जैसे लैटिन शब्द अगर शत के लिए, सौ के लिए लैटिन शब्द केंटुम है और संस्कृत शब्द शतम है। तो इस इन जो भारोपीय भाषा उनके दो वर्ग हो गए कि जिन भाषाओं में शतम जो सौ है उसको का से कहा जाता है और कुछ में सा से कहा जाता है। तो शतम और केंटुम। अस्कोली नामक भाषा वैज्ञानिक ने 1970 में भारोपीय परिवार का यह विभाजन किया था कि इसके दो वर्ग बनाए थे, शतम और केंटुम वर्ग, और इसमें कुछ कुछ भाषाओं को रखा रखा गया था। केंटो केंटुम वर्ग में चार भाषाएँ हैं, का चार भाषा वर्ग हैं, केल्टिक, जर्मनिक, इटैलिक और ग्रीक। और शतम वर्ग में अल्बेनियन, आर्मीनियन, बाल्टोस्लाविक, बाल्टोस्लाविक जो रूस की भाषाएं हैं, और भारत ईरानी। शतम वर्ग में चार हैं, बाल्टोस्लाविक के बाद भारत ईरानी। तो ये जो भारत ईरानी उपशाखा है, इसी के यही इसी के अंतर्गत हिंदी और फारसी इत्यादि आती हैं। तो हम लोगों को इसमें विशेष रूप से भारोपीय परिवार की विशेषताएं पढ़नी है, क्योंकि संस्कृत, हिंदी इत्यादि ये सब भारोपीय परिवार की भाषाएं हैं। और जब हिंदी के विकास को हम पढ़ेंगे तो इससे धीरे धीरे हम लोग आगे बढ़ेंगे भारोपीय परिवार की विशेषताओं से और आर्य भाषाओं की चर्चा होगी।
तो एक चीज़ और जान लें कि भारत में केवल भारोपीय परिवार की भाषाएँ नहीं बोली जाती। भारत में जो दक्षिणी क्षेत्र की भाषाएँ हैं जैसे तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम, ये द्रविड़ परिवार की भाषाएँ हैं। और पूर्वोत्तर राज्यों में जैसे अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, इन जगहों पे जो भाषाएँ बोली जाती हैं वो चीनी तिब्बती परिवार की भाषाएँ हैं। और एक भाषा परिवार ऑस्ट्रो एशियाटिक है जो बिहार की जो संथाली भाषा है या मुंडा भाषा परिवार जो है हमारे यहाँ वो आस्ट्रिक भाषा परिवार। तो इस तरह से भारत में जो विश्व के प्रमुख भाषा परिवार हैं उनमें से चार भाषा परिवारों की भाषाएं बोली जाती हैं। भारत एक बहुभाषिक देश है, यहाँ की संस्कृति में जो विविधता है उसके कारण भाषाओं में भी विविधता है। तो भारत में भारोपीय परिवार, द्रविड़ परिवार, चीनी तिब्बती परिवार और ऑस्ट्रो एशियाटिक, इन चार भाषा परिवारों की भाषाओं के बोलने वाले रहते हैं। भारोपीय भाषा परिवार की विशेषताएं विस्तार से आपके पाठ्यक्रम में विद्यमान हैं और इसे हम लोग और विस्तार से जो एमए हिंदी का पाठ्यक्रम एम ए एच I एक सौ तीन है, Hindi Bhasha और लिपि वाला, उसके अंतर्गत भी पढ़ेंगे। अब हम लोग आते हैं भारतीय आर्य भाषाओं पे, जो विकास है Hindi Bhasha का। तो Hindi Bhasha का विकास तो एक हज़ार ईस्वी के लगभग से माना जाता है, लेकिन जो भारतीय आर्य भाषाएं हैं उनको हम उनके विकास को तीन भागों में बांट सकते हैं। एक तो प्राचीन भारतीय आर्य भाषा, दूसरा मध्ययुगीन भारतीय आर्य भाषा और तीसरा आधुनिक भारतीय आर्य भाषाएं। तो प्राचीन आर्य भाषा का काल पंद्रह सौ ईसा पूर्व से पाँच सौ ईसा पूर्व माना जाता है। वो एक हज़ार वर्षों का काल प्राचीन भारतीय आर्य भाषा का काल है, जिसमें कि वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत प्रमुखता से विद्यमान थी। और मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा पाली, प्राकृत और अपभ्रंश का काल माना जाता है, जो जो कि संस्कृत भाषा जब व्याकरण के नियमों में आबद्ध हो गई तो उसके बाद फिर जो जन भाषा के जो विभिन्न रूप थे, जो बोलियों के रूप थे, उनमें क्रमशः साहित्य रचनाएं शुरू हुई और वो बोलियां जो हैं वो संपर्क भाषा के रूप में विकसित हुई, साहित्य की भाषा के रूप में विकसित हुई। तो मध्यकालीन जो भारतीय आर्य भाषा है वो पाली, प्राकृत और अपभ्रंश हैं क्रमशः, जिनका विकास होता रहा। पाली सबसे पहले, उसके बाद प्राकृत और उसके बाद अपभ्रंश। इसका काल जो मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा है इसका काल पाँच सौ ईसा पूर्व से एक हज़ार ईस्वी माना जाता है, यानी कि पंद्रह सौ वर्षों का ये मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाओं के विकास का काल रहा है। तो पाली भाषा आप लोग जानते भी होंगे कि ये जो बौद्ध काल में पाली भाषा का प्रचलन था विशेष रूप से, क्योंकि पाँचवीं शताब्दी ईसा पूर्व जो है बौद्ध और जैन धर्म उस समय प्रचलित थे और पाली में बौद्ध साहित्य अधिकांश में लिखा गया है, जो त्रिपिटकों की रचना है, विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक की रचना है, जो महात्मा बुद्ध के जो संदेश हैं उस समय का अनेक साहित्य जो है वो पाली भाषा में लिखा गया है। इसलिए पाली एक बहुत समृद्ध और सांस्कृतिक धार्मिक दार्शनिक क्षेत्रों की विभिन्न ग्रंथों से परिपूर्ण है। पाली के बाद जो भाषाक्रम के विकास हम लोग देखते हैं कि ये जो विभिन्न प्रकार की प्राकृतें हैं, प्राकृत भाषा से तात्पर्य है जैसे जो प्रकृति से संभव हो, जो प्रकृति के सान्निध्य में जो भाषा उत्पन्न हुई हो, मतलब जन भाषा से तात्पर्य है। और ये प्राकृत भाषा के उस समय कई प्रांतीय रूप भी थे, जैसे महाराष्ट्री प्राकृत, पैशाची प्राकृत, शौरसेनी प्राकृत, मागधी प्राकृत, अर्धमागधी प्राकृत, मतलब विभिन्न स्थानीय जो बोलियाँ थी विभिन्न प्रदेशों में इन प्राकृतों के विभिन्न रूप प्रचलित थे, क्योंकि स्थान स्थान बदलने से भाषा भी परिवर्तित होती रहती है। तो इन्हीं प्राकृतों से आगे चल के अपभ्रंशों का विकास हुआ। अपभ्रंश भी उसी उसी स्थान की प्राकृत से उसी प्रकार के अपभ्रंश, जैसे शौरसेनी प्राकृत से शौरसेनी अपभ्रंश का विकास हुआ। और ये जो अपभ्रंश है मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषा में, ये जो अपभ्रंश भाषा है, जो अपभ्रंश तक जब विकास हो गया भारतीय आर्य भाषा का, तो अपभ्रंश के ही विभिन्न स्थानीय रूपों से, प्रादेशिक रूपों से हिंदी तथा अन्य भारतीय भाषाओं का विकास आधुनिक काल में आकर हुआ, जिसका समय एक हज़ार ईस्वी से अब तक माना जाता है। तो हिंदी तथा जो आठवीं अनुसूची में जो भारतीय संविधान में भाषाएं हैं, मराठी, गुजराती, पंजाबी, सिंधी, कश्मीरी, उर्दू, ये सभी जो भाषाएं हैं, जिसमें जो भारतीय आर्य भाषाएं हैं, उनका विकास एक हज़ार ईस्वी से माना जाता है और इसी के अंतर्गत हिंदी भी मानी जाती है। और Hindi Bhasha के क्षेत्र की अब हम चर्चा करते हैं कि Hindi Bhasha जो विस्तृत भौगोलिक क्षेत्र में बोली जाने वाली भाषा है, और अगर राजभाषा की दृष्टि से देखा जाए तो छह प्रमुख राज्यों की ये भाषा है, उत्तर प्रदेश की, बिहार की, मध्य प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश। ये खासतौर से हिंदी भाषी क्षेत्र माने गए हैं और यहाँ हिंदी बोलने वाले वालों की अच्छी संख्या है। इसके अलावा कुछ जो संघ शासित क्षेत्र हैं जैसे दिल्ली, चंडीगढ़ और अंडमान निकोबार द्वीप समूह की भाषा भी हिंदी है। जिसे हम हिंदी क्षेत्र कहते हैं, वहाँ सामान्य जनता तो बोलियों का व्यवहार करती है। जैसे राजस्थान में जयपुरी, मारवाड़ी, मेवाती और मालवी बोलियाँ हैं। पश्चिम उत्तर प्रदेश के पश्चिम में, पश्चिमी मध्य प्रदेश में खड़ी बोली, ब्रज, कन्नौजी, बुंदेली आदि बोलियाँ हैं, जिन्हें प्रायः पश्चिमी हिंदी कहा जाता है इस भाषा वर्ग को। पूर्वी उत्तर प्रदेश में अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी बोलियाँ प्रमुख रूप से बोली जाती हैं, जिन्हें पूर्वी हिंदी के अंतर्गत कहा जाता है। और पूर्वी उत्तर प्रदेश में बिहार में भोजपुरी, मैथिली और मगही का बोलियों के रूप में प्रचलन है। तो इन बोलियों का क्षेत्र बहुत विशाल है भौगोलिक दृष्टि से। तो इस प्रकार Hindi Bhasha का जो क्षेत्र है वो उसके अंतर्गत उसकी वो सभी बोलियाँ आ जाती हैं, जिनमें कि आदिकालीन हिंदी साहित्य से लेकर आधुनिक काल तक विभिन्न प्रकार के साहित्य की रचना हुई है। तो हिंदी की बोलियों में जो साहित्य लिखा गया है वह पूरा जो साहित्यिक परंपरा है वह Hindi Bhasha के क्षेत्र के अंतर्गत वो सब आता है।
कुछ लोगों का कहना है कि भाषा वैज्ञानिक दृष्टि से केवल पश्चिमी हिंदी और पूर्वी हिंदी को ही अगर हिंदी माना जाता है तो केवल उसी को हिंदी माना जाना चाहिए, उसमें बिहारी और राजस्थानी को सम्मिलित नहीं करना चाहिए। तो इस संबंध में ये कहना है कि हिंदी भाषियों की जातीय संस्कृति इतनी विशाल है कि उसमें जिन बोलियों का साहित्य है उनका उनमें अपना एक तारतम्य है सांस्कृतिक दृष्टि से, और उनका सभी का विकास मिल के हिंदी के विकास में योगदान देता रहा है। विद्यापति जो हैं वो बिहारी जो मैथिली के कवि हैं, जो बिहारी उपवर्ग के अंतर्गत भाषा आती है, लेकिन अगर देखा जाए तो राजस्थानी हिंदी में अधिकांशतः साहित्य जो है आदिकाल में लिखा गया, मध्यकाल में ब्रज और अवधी में साहित्य लिखा गया, जो क्रमशः पश्चिमी हिंदी और पूर्वी हिंदी की बोलियां हैं, और आधुनिक काल में ब्रज भाषा में रचना होती रही। तो इस प्रकार से हिंदी की जितनी भी बोलियां हैं, जो पूरा मध्य देश है उत्तर भारत का, उसकी और इधर जो मैथिली और मैथिली का जो क्षेत्र है वो सभी Hindi Bhasha का ही क्षेत्र है। इस प्रकार से हिंदी सत्रह बोलियों का जो सम्मिश्रण है वो पूरी Hindi Bhasha है, जिसमें दखनी और उर्दू भी शामिल हैं। इस संबंध में रामविलास शर्मा एक बहुत बड़े विद्वान हुए हैं और भाषा विज्ञानी विद्वान भी हैं। उनका कहना है, उनका एक कथन है भाषा और समाज नामक पुस्तक में कि आप कन्याकुमारी के समुद्र तट पर खड़े हों तो हिंद महासागर की सुनील जलराशि अरब और बंगाल सागरों के श्वेत हरिताभ जलों को अपने में समेटती दिखाई देगी। दूर दूर से आने वाली विभिन्न रंगों की अंतर्धाराएं विराट महासमुद्र में मिलकर एक हो जाती हैं। हिंदी भाषियों की जातीय संस्कृति भी ऐसी ही है। उसमें ब्रज, अवधी और मैथिली का समृद्ध प्राचीन साहित्य है। उसमें दखनी और समूचे उर्दू साहित्य की धारा आकर मिल जाती है। उसमें भारतेंदु, प्रेमचंद, प्रसाद निराला आदि आधुनिक युग के साहित्य सर्जकों की प्रखर सरस्वती भी आकर मिली है। यह संगम प्रयाग और कन्याकुमारी से कम पवित्र नहीं है। इसकी विविधता और समृद्धि सर्वत्र सुलभ नहीं है। इससे अपरिचित रहने का अर्थ है देश के कम से कम एक तिहाई लोगों की संस्कृति से अनभिज्ञ रहना। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि Hindi Bhasha का क्षेत्र अत्यंत विस्तृत है और यही कारण है, आप सभी जानते हैं कि 26 जनवरी 1950 से जब भारत का संविधान लागू हुआ तो उस समय भाषा जो राजभाषा के रूप में स्थापित हुई, केवल हिंदी में ऐसी क्षमता थी क्योंकि व्यापक जनसंपर्क की ये भाषा है, इसलिए Hindi Bhasha जो देवनागरी लिपि में लिखित Hindi Bhasha है उसको राजभाषा का दर्जा दिया गया, क्योंकि भारत के आधे से अधिक लोग हिंदी जानते हैं और समझते हैं और उससे और हिंदी भाषा का व्यवहार अपने विभिन्न प्रयोजनों के लिए कर सकते हैं। विभिन्न प्रांतों की जो प्रांतीय भाषाएं हैं उनको बोलने वाले आपसी संपर्क के लिए जब किसी भाषा का प्रयोग करते हैं तो वो प्रायः हिंदी ही होती है। हाँ, दक्षिण में जो तमिलनाडु इत्यादि हैं उनकी उन प्रांतों की भाषाई नीति में हिंदी को उतना प्रश्रय नहीं दिया गया, तथापि वहाँ भी विभिन्न व्यापारिक प्रयोजनों से या फिल्मों इत्यादि का जो हिंदी का प्रचार है, जो लोकप्रियता है, उसकी वजह से लोग विभिन्न समितियों के माध्यम से, जैसे दक्षिण भारतीय हिंदी प्रचार समिति है और केंद्रीय हिंदी निदेशालय, इसके माध्यम से वहाँ पर भी लोग हिंदी सीखते हैं। तो हिंदी व्यापक जन क्षेत्र की भाषा है, राजभाषा तो वो है ही, व्यापक क्षेत्र की संपर्क भाषा होने के कारण राष्ट्रभाषा का दर्जा भी उसे प्राप्त है।
तो ये एक विहंगम दृष्टि Hindi Bhasha के विकास पर अगर हम देखें तो वही तीन भागों में से बांटा गया है। और क्षेत्र Hindi Bhasha का इस क्षेत्र पर आपको विस्तृत अध्ययन करना है कि इसमें जो बोलियां हैं, बोलियां प्रायः अगर पश्चिम से लेकर पूर्व की ओर देखा जाए तो राजस्थानी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, बिहारी हिंदी और उत्तर में जो पहाड़ी हिंदी है। तो राजस्थानी के अंतर्गत जयपुरी, मारवाड़ी, मेवाती और मालवी, ये कहाँ कहाँ बोली जाती हैं, राजस्थान के विभिन्न भागों में ये बोली जाती हैं। नाम से स्पष्ट है कि मारवाड़ी मारवाड़ के आसपास, जयपुरी जयपुर के आसपास, मेवाती मेवात में, और मालवी मालवा के आसपास। और पश्चिमी हिंदी में खासतौर से बांगरू, खड़ी बोली, ब्रज, कन्नौजी और बुंदेली, इनके अलग अलग क्षेत्र हैं, अलग अलग जिलों में बोली जाती है। जैसे बांगरू मुख्य रूप से हरियाणा की बोली है, यह बोली दिल्ली में और उत्तर उसके उत्तर में करनाल, रोहतक, अम्बाला, पटियाला आदि जिलों में भी बोली जाती है, अम्बाला में बोल, बोली जाती है खासतौर से। और खड़ी बोली जो है वो Hindi Bhasha का वैसे तो स्रोत है, लेकिन भाषा के रूप में जब हिंदी का विकास हुआ तो वो खड़ी बोली से और अधिक विशिष्ट होकर अधिक परिनिष्ठित रूप में सामने आई। और इस समय हम लोग जैसे मानक हिंदी कहते हैं वो उसका रूप खड़ी बोली से काफ़ी दृष्टियों से भिन्न हो गया है। पर मूलतः जो खड़ी बोली है वो मेरठ और दिल्ली के आसपास बोली जाने वाली बोली है। और मेरठ के अलावा बिजनौर, मुजफ्फरपुर, सहारनपुर, मुरादाबाद, रामपुर आदि ज़िले इसके क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। खड़ी बोली में अणा और ला का व्यापक उच्चारण होता है, ऐसे करना, जाना इत्यादि क्रिया रूप इसमें हैं। ब्रज ब्रजभूमि की भाषा है, मथुरा वृंदावन के आसपास की ये बोली है। ये मुख्य रूप से आगरा, मथुरा, एटा, मैनपुरी, फर्रुखाबाद, बुलंदशहर, बदायूं आदि जिलों में बोली जाती है। इस बोली का साहित्यिक महत्व है। भक्तिकालीन साहित्य लगभग ज़्यादातर इसी में लिखा गया और रीतिकालीन साहित्य में भी ब्रज में रचनाएं हुई। आधुनिक युग तक साहित्यकार ब्रज भाषा में रचना करते। तो ब्रज भाषा संरचना की दृष्टि से खड़ी बोली से बहुत मेल खाती है। मुख्य अंतर यह है कि पुल्लिंग एक वचन जो इसका होता है उसमें ओकारांत होते हैं रूप, जैसे घोड़ा को घोड़ो कहते हैं, गया गयो, भला भलो। इस कन्नौजी, कन्नौज नगर की जो भाषा है कन्नौजी है, यह नगर फर्रुखाबाद जिले में है। तो इसका क्षेत्र पश्चिमी उत्तर प्रदेश के इटावा, फर्रुखाबाद, शाहजहाँपुर आदि जिले हैं। कानपुर, हरदोई इत्यादि में भी कन्नौजी बोली जाती है। ये भी ब्रज की तरह ओकारांत भाषा है। कन्नौजी के सभी विशेषण और क्रियारूप ओकारांत होते हैं, जैसे खोटो, छोटो, मेरो, भयो आदि उदाहरण द्रष्टव्य हैं। भविष्य काल के दोनों रूप मिलते हैं। पश्चिमी वर्ग का रूप जो गा से बनता है, जैसे मारे मारे गो, और जो पूर्वी रूप बनता है हा से मारे हो, इस तरह के रूप इसमें दोनों तरह के रूप कन्नौजी मिलते हैं, क्योंकि बीच के क्षेत्र की भाषा है। पश्चिमी हिंदी से भी संपर्क है इसका और पूर्वी हिंदी के अवधी इत्यादि से भी, तो इसलिए इसमें दोनों तरह के क्रिया रूप मिल जाते हैं। बुंदेली बुंदेली बुंदेलखंड की बोली है। इसमें राजवंशों का अविस्मरणीय इतिहास रहा है, आप लोग जानते हैं। इस बुंदेली बोली का क्षेत्र झांसी, जालौन, भोपाल, सागर, होशंगाबाद आदि ज़िले हैं, जो मुख्यतः मध्य प्रदेश के ज़िले हैं। तो उस तरह यह बोली चारों तरफ़ भिन्न उपभाषाओं से घिरी हुई है। तो कुछ इसके क्षेत्र उत्तर प्रदेश में और कुछ मध्य प्रदेश में पड़ते हैं। अब हम लोग आते हैं पूर्वी हिंदी पे। पूर्वी हिंदी पूर्वी उत्तर प्रदेश या उत्तर पूर्वी मध्य प्रदेश की बोली है। इसमें अवधी मुख्य रूप से साहित्यिक भाषा है। हम जानते हैं कि रामचरितमानस तुलसीदास जी ने अवधी में लिखा, उनकी अवधि साहित्यिक अवधि है। और जो जायसी का पद्मावत है, भक्तिकाल की रचना है। जायसी एक सूफी कवि रहे हैं जो हिंदी की प्रेमाख्यानक सूफी काव्यधारा के भक्तिकाल की जो निर्गुण प्रेमाशी शाखा है उसके कवि रहे हैं। उन्होंने अवधि, लोक अवधि में साहित्यिक रचनाएं की हैं, उनका पद्मावत प्रसिद्ध है। तो ये जो पूर्वी हिंदी है इसमें अवधी के अलावा बघेली और छत्तीसगढ़ी दो बोलियां हैं। अवधी का क्षेत्र लखनऊ, उन्नाव, रायबरेली, फैज़ाबाद, प्रतापगढ़, इलाहाबाद, फतेहपुर आदि हैं। अवधी की विशेषता ये कि पुल्लिंग शब्द, जो संज्ञा शब्द होते हैं उनमें वा अंत में लगता है, जैसे घोड़वा कहेंगे अवधी में। और ज़्यादातर इसमें जो भविष्यत काल के रूप होते हैं वो हा से बनेंगे, जैसे करिहो, एक रूप बा से ही बनता है, जैसे करिबा। तो और इसमें भूतकाल का जो रूप होता है क्रिया का वो इस या इस लगने से बनता है, जैसे कहिस, कहिसी। अवधी की सबसे बड़ी विशेषता है कि इसमें ने प्रत्यय नहीं लगता, जैसे उसने कहा को कहेंगे उ कहिसी। ध्वनि की दृष्टि से अवधी में आई और औ मूल स्वर थोड़ा सा परिवर्तित होकर आई और औ, आ, जैसे आ ई आई और आ उ औ के समान होता है। तो ये आई औ का मूल रूप संरक्षित ना होकर थोड़ा सा आई और औ के समान हो जाता है। बघेली बघेलखंड की बोली है या मध्य प्रदेश के रीवा, जबलपुर, मांडला, बालाघाट आदि जिलों में बोली जाती है। और छत्तीसगढ़ी छत्तीसगढ़ क्षेत्र की बोली है, मध्य प्रदेश में रायपुर, बिलासपुर, सरगुजा, कोरिया आदि स्थानों पर बोली जाती है। अब हम बिहारी उपभाषा की चर्चा करते हैं। बिहारी का उपभाषा का स्थान मुख्य रूप से बिहार राज्य है, इसलिए इसका नाम बिहारी पड़ा। बिहार में मुख्य रूप से भोजपुरी, मैथिली और मगही बोलियां प्रचलन में हैं। और भोजपुरी इतने व्यापक क्षेत्र की भाषा है कि बिहार के अलावा ये पूर्वी उत्तर प्रदेश के बहुत ज़्यादा जिलों में बोली जाती है, जैसे बस्ती, गोरखपुर, बलिया, आजमगढ़, गाजीपुर, जौनपुर, वाराणसी, मिर्ज़ापुर इत्यादि भोजपुरी के क्षेत्र हैं। बिहार में चंपारण, सहारन सहारन, भोजपुर, पाला पालामऊ आदि भोजपुरी के क्षेत्र हैं। भोजपुरी की कुछ विशेष भाषिक विशेषताएं हैं, जैसे इसमें ने प्रत्यय नहीं होता। अवधी में भी इस प्रकार की विशेषता थी, जैसे ऊ कहलक, उसने कहा। कर्ता रूप अविकारी होता है, जैसे घोड़े को हम लोग हिंदी में कहते हैं परिनिष्ठित हिंदी में, तो उसमें घोड़ा के घोड़ा को ही होगा, घोड़ा हमेशा घोड़ा ही रूप रहेगा, उसमें जो कर्ता रूप है वो लिंग के अनुसार या जो वचन के अनुसार नहीं बदलता। कुछ विशेषण लिंग के लिए बदलते हैं, जैसे बड़ा को बड़का, बड़ी को बड़की। और कई संबंधवाचक विशेषण नहीं बदलते, जैसे हमार, ओकर, तोहार, वो वो ये ऐसे ही रहते हैं। कई विशेषण अविकारी अकारांत रूप में आते हैं, जैसे बड़ा को बड़, छोटा को छोट, अच्छा को नीक।
और क्रिया रूप, संज्ञा का जो बहुवचन रूप होता है वो ना प्रत्यय लेता है। जैसे घोड़ा का जो बहुवचन रूप होगा घोड़न, भविष्यत का रूप बा से बनता है, अवधि में भी ये विशेषता मिलती है। जैसे जाऊँगा या जाऊँगी को जाइब, इसमें भी लिंग विभेद नहीं होता है। मतलब जैसे हम पूर्व की तरफ बढ़ते जाएंगे भा, भाषाओं या बोलियों में तो उनका जो अविकारी रूप होते हैं संज्ञा के वो अधिक मिलेंगे। उसमें जो क्रिया के जो विभिन्न रूप बनेंगे उनमें भी जो लिंग परिवर्तन है वो कम देखने को मिलता है। मगही शब्द है, मगध से ही बना हुआ तद्भव रूप है उसका। ये बिहार के पटना, गया आदि जिलों में बोली जाती है। मैथिली मिथिला क्षेत्र की भाषा है। यह उत्तरी और पूर्वी बिहार के चंपारण, मुजफ्फरपुर, मुंगेर, भागलपुर, दरभंगा, पूर्णिया आदि जिलों में बोली जाती है। बिहार की भाषाओं में मैथिली साहित्य की दृष्टि से सबसे संपन्न है। इसमें भक्तिकालीन कवि विद्यापति जो रखे गए हैं आदिकाल में मुख्य रूप से काव्य की विशेषता के कारण, लेकिन उनका समय भक्ति काल का ही है। वो उन्होंने मैथिली में विपुल साहित्य की रचना की है। जैसा कि हम लोगों ने एम एच आई एक सौ एक और एक सौ दो में चर्चा भी की थी विद्यापति के साहित्य की, कि पदावली, कीर्तिलता और कीर्ति पताका उनके ग्रंथ और भी अनेक संस्कृत ग्रंथ उन्होंने लिखे, उनकी हम लोग चर्चा की। लेकिन उनकी मैथिली में रचित पद्मा जो पदावली है वही सबसे अधिक प्रसिद्ध है और उसके माध्यम से जो उन्होंने प्रवर्तन किया हिंदी के जो गीति काव्य की परंपरा का, वही आगे जाके पल्लवित होती हुई भक्ति काल के कृष्ण भक्त कवियों में हमको मीरा, सूर, रसखान इत्यादि में दिखाई देती है। तो इस तरह से विद्यापति जो है वो मैथिल कोकिल कहलाते हैं और हिंदी के जो गीति काव्य धारा है उसके जनक माने जाते हैं। और जो श्रृंगारमयी भक्ति जो हमें कृष्ण काव्य में दिखाई देती है उसका उसकी जो पूर्व पीठिका है वो हमें विद्यापति के साहित्य में उपलब्ध होती है। और भाषा की दृष्टि से भी विद्यापति की मैथिली बहुत महत्वपूर्ण है। जिस काल में उन्होंने रचना की वह काल अपभ्रंशों से आधुनिक भारतीय भाषाओं के विकास का काल था, और तो वो एक संक्रांति काल की भाषा का एक आदर्श नमूना प्रस्तुत करती है। इस दृष्टि से उनकी भाषा का भाषिक और साहित्यिक दोनों ही दृष्टियों से महत्व है। और तो मैथिली बहुत ही समृद्ध भाषा है बिहारी पर की। पहाड़ी भाषा के अंतर्गत पश्चिमी पहाड़ी, मध्य पहाड़ी, ये दो रूप मिलते हैं। पश्चिमी पहाड़ी के अंतर्गत हिमाचल प्रदेश की बोलियां हैं और मध्यवर्ती पहाड़ी में कुमायूनी और गढ़वाली मुख्य जो बोलियां हैं ये हिंदी की हैं, पहाड़ी क्षेत्र की भाषाएं। इस प्रकार से हिंदी की प्रमुख पांच उपभाषाएं हैं: राजस्थानी हिंदी, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, बिहारी हिंदी और पहाड़ी हिंदी। और इनके अंतर्गत जिन बोलियों की हम लोग ने चर्चा की वो वो बोलियां उनके अंतर्गत हैं। अब एक प्रश्न आप लोग से पूछा जाता है पश्चिमी हिंदी और पूर्वी हिंदी में अंतर, तो ध्वनि के स्तर पे और व्याकरणिक स्तर में उनमें कुछ अंतर होते हैं जो आप इसको ध्यान से पढ़ लीजिएगा। सामग्री में एक लघु प्रश्न के रूप में इसको आप लोग तैयार कर लीजिएगा। जो अभी हम लोग ने जो ध्वनियों की चर्चा की या अंतरों की चर्चा की उसी प्रकार के अंतर हैं। Hindi Bhasha के विविध रूप, हम लोग इस पे आते हैं कि Hindi Bhasha जो व्यापक जन क्षेत्र की भाषा है और जब कोई भाषा एक विकसित भाषा के रूप में सामने आती है तो वो जो समाज होता है उस भाषा को बोलने वाला, वो जितने क्षेत्रों में भाषा का प्रयोग करता है उन विभिन्न क्षेत्रों के अनुसार भाषा के विविध प्रयोजन मूलक रूपों का विकास एक आवश्यकता बन जाती है और उस आवश्यकता के अनुसार समाज स्वयं धीरे धीरे भाषा के रूप में विकास अपना करता है, उसकी भाषिक क्षमता का विकास होता है। तो हिंदी की इस प्रकार से व्यापक क्षेत्र होने के कारण विभिन्न प्रकार की प्रयुक्तियाँ बन जाती हैं। अब प्रयुक्ति शब्द को आपको समझ लेना चाहिए। प्रयुक्ति शब्द प्रयुक्त से बना है। प्रयुक्त का अर्थ है कि बार बार प्रयोग में लाया हुआ, लगातार प्रयोग किया जाने वाला। तो भाषा का रूप, जो रूप जिस क्षेत्र में लगातार प्रयुक्त होता है वो उस क्षेत्र के लिए रूढ़ हो जाता है, उसे प्रयुक्ति कहते हैं। तो सामाजिक स्तर भेद के कारण भाषा में जो अंतर आता है वो प्रयुक्ति का रूप निर्धारित करता है। प्रयोजन मूलक हिंदी एक वर्तमान में बहुत एक नया विषय है और ये बहुत ही आवश्यक है जानने के लिए, क्योंकि पहले तो हिंदी केवल साहित्य में प्रयुक्त होती थी, मध्यकाल में फ़ारसी राजभाषा थी, उसके बाद फिर अंग्रेज़ों के समय में अंग्रेजी राजकाज की भाषा थी। तो जब हिंदी को हमने संविधान के बाद राजभाषा के रूप में स्वीकार कर लिया तो इसके बाद उसमें उन क्षमताओं का भी विकास होना ज़रूरी था कि जो साहित्य के अलावा वैज्ञानिक विषयों में, विधि के क्षेत्र में, वाणिज्य के क्षेत्र में और बैंकिंग इत्यादि में उसको प्रयोग की क्षमता उसमें आ जाए। तो इसके लिए विभिन्न प्रकार की समितियों का गठन किया गया और हिंदी में पारिभाषिक शब्दावली का निर्माण किया गया। तो इस प्रकार से प्रयोजन मूलक हिंदी से तात्पर्य है कि विभिन्न प्रयोजनों के लिए हिंदी का प्रयोग। इसके कई भाग किए जा सकते हैं, कई रूपों में से देखा सकता है। जैसे वाणिज्य और व्यापार के क्षेत्र में हिंदी एक अलग शब्दावली होती है हर क्षेत्र की। जैसे वाणिज्य व्यापार के क्षेत्र में हिंदी है तो खबरों में हम देखते हैं लिखा रहता है चांदी टूटी गिन्नी उछली। वैज्ञानिक और तकनीकी शब्दावली में अलग उनके शब्द अलग होते हैं। जैसे वैज्ञानिक शब्द जो हमारी पाठ्य पुस्तकों, विज्ञान की पुस्तकों में मिलते हैं, तो वो शब्द प्रायः हम लोग बोलचाल में नहीं प्रयोग करते। विज्ञान में जैसे कोई सिद्धांत है उसकी अपनी जो पारिभाषिक शब्दावली होती है, गैसें हैं, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, रासायनिक पदार्थ, संरचना, अणुसूत्र, ऊष्मा, ताप और जो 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 विभिन्न प्रकार के सूत्र होते हैं, वो सभी जो वैज्ञानिक पारिभाषिक शब्दावली होती है वो अपने में विशिष्ट होती है। उसका उसकी उसमें एक रूपता की आवश्यकता होती है, तो वो एक अलग भाषा रूप है। कार्यालयी हिंदी, अब जब प्रशासनिक क्षेत्र में राजभाषा के रूप में हिंदी का प्रयोग होने लगा तो हिंदी में उस क्षमता को लाने के लिए अंग्रेजी के जो विभिन्न फॉर्मेट थे, जो पत्र थे, जो उसकी परिपाटी थी, उसी से धीरे धीरे अनुवाद करके कार्यालयी हिंदी का विकास अभी भी किया जा रहा है और काफ़ी विकास इसका हो चुका है। तो हम लोग देखते हैं जैसे बैंकों में और हर जगह हिंदी के जो पत्रजात इत्यादि प्रयोग किए जाते हैं, फॉर्म्स का प्रयोग होता है, तो वो कार्यालयी हिंदी का स्वरूप है। और जो सरकारी पत्राचार जो होते हैं, जो जिनमें सरकारी पत्र जैसे परिपत्र और जो अर्ध सरकारी पत्र और ज्ञापन, ये सब जो चीज़ें हैं, ये प्रयोजन मूलक हिंदी या कार्यालय हिंदी के अंतर्गत भाषा के विकास से संबंधित हैं, जो कि प्रयोजन मूलक हिंदी वाला जो आपका प्रश्न पत्र है, वो भी DCHI का ही एक प्रश्न पत्र है। उसमें आपको विस्तार से पढ़ाया जाएगा प्रयोजन मूलक हिंदी के बारे में। विधि के क्षेत्र में हिंदी का भी अपना एक अलग आयाम है, क्योंकि यह न्याय के क्षेत्र से जुड़ी हुई जो हिंदी होती है, जो न्यायालयों में प्रयोग की जाती है, उसमें विभिन्न शब्द जो होते हैं उनका एक निश्चित अर्थ होना चाहिए, क्योंकि ये विधि की कार्यवाही से संबंधित होते हैं, तो इसकी अपनी निश्चित शब्दावली होती है, अन्यथा जो विधि प्रक्रिया है वो बाधित हो जाएगी। सामाजिक विज्ञानों के क्षेत्र में जो हिंदी है उसमें सामाजिक संस्कृति जो है, धर्म, दर्शन इत्यादि से जुड़े हुए शब्द होते हैं, या पारिभाषिक शब्द जो समाजशास्त्र के, राजनीति शास्त्र के, जैसे राष्ट्रवाद, साम्राज्यवाद, पूंजीवाद, मार्क्सवाद, इस प्रकार के शब्द होते हैं जिनका अपना एक विशेष सांदर्भिक अर्थ होता है, जो कि सामान्यतः हम लोग भाषा में उन शब्दों का प्रयोग नहीं करते। तो इस प्रकार से भाषा जो व्यापक क्षेत्र में प्रयुक्त होती है उसके लिए इन पारिभाषिक विभिन्न क्षेत्रों की जो शब्दावली है उसको बनाने की आवश्यकता पड़ती है। एक विशेष प्रयोजन मूलक क्षेत्र है हिंदी का संचार माध्यमों के क्षेत्र में हिंदी। संचार माध्यम दो प्रकार के हमारे सामने है मुख्य रूप से, एक तो जो मुद्रित माध्यम है, पत्र पत्रिकाएं, अखबार इत्यादि, और दूसरा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया। इन दोनों ही में जिस प्रकार से भाषा का प्रयोग किया जाता है, जिस प्रकार से संदेशों का संप्रेषण होता है, उस प्रकार से भाषा की विशेषताएं भी दोनों में अलग-अलग होती हैं। मुद्रित माध्यम में दूसरे प्रकार से विशेषताएं सामने आती हैं और जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उसमें भाषा प्रयोग की अपनी विविधताएं होती हैं। हिंदी या किसी भी भाषा का जो विकास है वो पत्रकारिता के विकास से बहुत गहरे तौर पे जुड़ा हुआ है, इसलिए ये प्रयोजन मूलक जब स्वरूप का अध्ययन करते हैं हम भाषा के, तो उसमें संचार माध्यम के रूप में भाषा के स्वरूप का और उसकी विभिन्न प्रयुक्तियों का बहुत अधिक महत्व है। इस तरह से हम देखते हैं कि प्रयोजन मूलक हिंदी और सामान्य हिंदी में अनेक अंतर होते हैं। प्रयोजन मूलक हिंदी और साहित्यिक हिंदी में भी संदर्भ की दृष्टि से अनेक अंतर होते हैं। मुख्य अंतर ये होता है कि प्रयोजन मूलक हिंदी जिस क्षेत्र की, जिस क्षेत्र के प्रयोजन के लिए भाषा का प्रयोग हो रहा होता है उसकी निश्चित शब्दावली से युक्त होती है, उसमें द्वयार्थक शब्द नहीं होते और भाषा औपचारिक होती है। और जो सामान्य भाषा होती है वो बोलचाल की प्रायः होती है और उसमें अनौपचारिक शब्दों और वाक्यांशों का प्रयोग होता है और उसमें इतनी सहजता होती है, एक साथ कई तरह के उद्देश्यों के लिए उसका प्रयोग किया जा सकता है और उसमें शब्दों का अपने हिसाब से, अपनी सुविधा के हिसाब से प्रयोग और भी किया जा सकता है। लेकिन प्रयोजन मूलक हिंदी में या भाषा में इस प्रकार के घुमाव फिराव का कोई अवकाश नहीं होता। उसमें असंदिग्धता और स्पष्टता बेहद ज़रूरी होती है क्योंकि उसका प्रयोग एक निश्चित उद्देश्य के लिए किया जाता है। अब हम देखें प्रयोजन मूलक हिंदी और साहित्यिक हिंदी में अंतर, तो साहित्य का संबंध हमारे जीवनानुभव और संवेदनों से होता है और मस्तिष्क और हृदय पक्ष दोनों ही साहित्य में उद्घाटित होते हैं। तो इनमें भावना की तीव्रता और गहनता भी पाई जाती है, विचारों का गुम्फित विन्यास भी होता है। तो इसमें इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग होता है कि जिनको अनेक संदर्भों में व्याख्यायित किया सकता है, जिनके अनेक अर्थ निकल सकते हैं, आलंकारिक प्रयोग भी इसमें मिलते हैं, बिंब और प्रतीक विधान भी साहित्य में प्रयोग किए जाते हैं जिनसे अभिव्यक्ति और अधिक स्पष्ट होती है, उसमें व्यंजनात्मकता आती है, लक्षण और व्यंजना का प्रचुर प्रयोग साहित्य की महत्वपूर्ण विशेषता है जो उसकी एक अच्छाई मानी जाती है। लेकिन साहित्य में जहाँ प्रयोगों की ये विविधता, आलंकारिकता, इन सब की प्रधानता होती है, वहीं प्रयोजन मूलक जो भाषा होती है वो सीधी और सपाट होती है। उसके लिए ये ज़रूरी है कि जो शब्द कहा जाए उसका एक निश्चित अर्थ और अभीष्ट अर्थ निकले जो क्षेत्र से संबंधित हो। तो इसलिए उस प्रयोजन मूलक हिंदी इस रूप में साहित्यिक हिंदी से भिन्न है। शब्दावली की दृष्टि से भी साहित्यिक भाषा में कोई बंधन नहीं होता। रचनाकार नए नए शब्दों को गढ़ता है, अनेक सामासिक शब्दों का प्रयोग वो करता है, लंबे लंबे वाक्यों का प्रयोग कर सकता है अपना भाषा कौशल जताने के लिए। लेकिन प्रयोजन मूलक क्षेत्रों की शब्दावली पारिभाषिक शब्दावली से युक्त होती है और शब्दों का विशेष अर्थ में प्रयोग होता है। वाक्य छोटे छोटे और बोधगम्य होते हैं और निश्चित स्पष्ट अर्थ को लिए हुए होते हैं। हिंदी, उर्दू और हिंदुस्तानी का एक विशेष संदर्भ है जिसको कि बहुत गहराई से देखने की आवश्यकता है, क्योंकि हिंदी और उर्दू के विकास का आपस में बहुत गहरा संबंध है। हिंदी जिस रूप में आज हमारे सामने है और जिस परिनिष्ठित भाषा के रूप में हम हिंदी को जो मानक भाषा जिस रूप में मानते हैं, उसके विकास में उर्दू या दकनी हिंदी इत्यादि का बहुत महत्व है, क्योंकि हिंदी जिस समय विकसित हो रही थी, मुग़ल काल में फ़ारसी राजभाषा थी, लेकिन उनको यहाँ व्यापार और विभिन्न प्रयोजनों से और शासकीय प्रयोजनों से, चूँकि भारतीय जनता के बीच में शासन करना था, तो जो उनकी भाषा थी, संपर्क भाषा, उसमें उन्होंने जो उस समय हिंदुस्तान में बोली जा रही थी जो भाषाएं, जो जनपदीय भाषाएं थीं, खासतौर से मध्य देश, आगरा और दिल्ली के आसपास ही मुग़ल बादशाहों की, मुसलमान शासकों की राजधानियाँ रही थी। तो वहाँ पे जो भाषा जन सामान्य में प्रचलित थी, हिंदी का उस समय जो रूप प्रचलित था, वो उसमें फ़ारसी और अरबी का मिश्रण मुसलमानों के शासनकाल में हुआ। और धीरे धीरे जो लाल किले के आसपास जो बाज़ारों में जो भाषा बोली जाती थी, जो दिल्ली के आसपास के जो लश्करों में बोली जाने वाली जो भाषा थी, छावनियों में बोली जाने वाली जो भाषा थी, वहाँ जो व्यवहार भाषा का खड़ी बोली और अरबी फ़ारसी मिश्रित जो होता था, उसी से धीरे धीरे जाके उर्दू भाषा का विकास हुआ। हालांकि उर्दू रूप इसको बाद में नाम पड़ा, उस समय इसको हिंदुई, हिंदवी, हिंदुस्तानी इत्यादि कहा जाता था, क्योंकि जब मुसलमान शासकों ने भारत में प्रवेश किया, उनका आगमन सातवीं शताब्दी ईस्वी से ही प्रारंभ हो गया था और दसवीं शताब्दी के आसपास वो लोग जब भाषा का मिश्रण शुरू हुआ, वो इस मध्य देश की जो भाषा थी उसको हिंदुस्तानी कहते थे, देश को हिंदुस्तान कहते थे और भाषा को हिंदी, यहाँ के लोगों को हिंदी कहते थे और भाषा को हिंदुस्तानी कहते थे। और आगे जाके जब अठारह सौ ईस्वी में अंग्रेज़ों ने फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की है, तब जाके हिंदी की ये जो दो शैलियाँ हैं कि हिंदी एक हिंदी उस प्रकार की हिंदी जो अस्मिता बोध जो जागा हिंदी भाषियों का, जब अंग्रेज़ों ने हिंदी और उर्दू भाषाओं में आपस में गहरी खाई बनाने की कोशिश की और इन भाषाओं को दो अलग अलग वर्गों में बांटा कि ये अलग अलग लोगों की भाषाएँ हैं और लिपि में अंतर की एक जो नीति थी वो अपनाई गई और उर्दू भाषियों को उनकी शिक्षा व्यवस्था अलग कर दी गई और हिंदी हिंदी को अलग संपर्क भाषा के रूप में विकसित किया गया। तो इन भाषाओं में धीरे धीरे अंतर आने लगा क्योंकि अंग्रेज़ों की अलगाववादी नीति के कारण भी इस अंतर को प्रश्रय मिला। नहीं तो पहले जो शिक्षित जो संभ्रांत लोग थे वो उर्दू पढ़ते थे। पंजाब और जो दिल्ली के आसपास का क्षेत्र होता था वहाँ स्कूलों में उर्दू पढ़ाई जाती थी। पर अंग्रेज़ों ने इस प्रकार की भाषा नीतियाँ अपनाई कि जो उर्दू जो मदरसों वाली शिक्षा थी तो मुस्लिम अपने व्यवहार में प्राय उर्दू प्रयोग करते थे, वो उनकी अस्मिता से जुड़ी हुई भाषा थी। तो और लिपि का भी अंतर है, तो इसलिए धीरे धीरे लिपि के अंतर के कारण और माध्यमिक विद्यालयों इत्यादि में और प्राथमिक विद्यालयों में भी जो सरकार की भाषा नीतियाँ रहीं उसमें उर्दू को चूँकि अनिवार्य भाषा नहीं किया गया और उसकी लिपि से धीरे धीरे लोग परिचित उतने नहीं फिर रहे, तो इसलिए इन भाषाओं में एक अलगाव आ गया। हालाँकि संरचना की दृष्टि से दोनों में समानता है और वाक्य रचना के स्तर भी समानता है, केवल व्याकरणिक दृष्टि से ये दोनों ही एक ही मूल भाषा हैं, लेकिन बस हिंदी में संस्कृतनिष्ठ शब्दों, तत्सम शब्दों की बहुलता है और उर्दू में अरबी फारसी प्रधानता है। बाकी संरचना और भाषा वैज्ञानिक दृष्टि से इनमें कोई अंतर नहीं है, परंतु वर्तमान में जो प्रयोजन मूलक स्वरूप है इनका वो अलग होता जा रहा है, वो भाषाई नीतियों की वजह से और जो स्वाधीनता आंदोलन काल में जो अंग्रेज़ों की नीति रही उसकी वजह से ये भाषाएँ आपस में अलग अलग होती गईं। इनका प्रयोजन मूलक स्वरूप अलग है और मूलतः इनकी इनका जो साहित्य है और इनकी जो सांस्कृतिक परंपरा है वो तो अलग है ही, लेकिन लिपि के अंतर के कारण और भाषाओं के जो बोलने वाले हैं उनका आपस में वैचारिक आदान प्रदान कम होने के कारण और भाषा नीतियों के कारण इनमें अंतर आ गया है। हालाँकि हमारे जो नेता हैं रहे हैं स्वाधीनता आंदोलन के, जैसे महात्मा गांधी इत्यादि, उन्होंने इसका जो एक आम फहम रूप है, हिंदी और उर्दू का जो मिला जुला बोलचाल का स्वरूप है, हिंदुस्तानियों में एकता बनाए रखने के लिए उन्होंने इसको प्रश्रय दिया और कहा कि ये जो बोलचाल की हिंदी है, जो उसे हिंदुस्तानी नाम दिया गांधी जी ने, उसको उन्होंने राजभाषा बनाने की बात उठाई थी। लेकिन अंततः ऐसा नहीं हो पाया और वो भी जो अलगाव की एक जो स्थिति आ रही थी उसको रोक नहीं पाए। परंतु यदि विस्तार की दृष्टि से देखा जाए तो भाषा का आम फहम रूप ही यदि प्रचलित होता है तो संपर्क भाषा के रूप में उसका विकास तेज़ी से होता है और अन्य प्रांतों के लोगों को भी उसको सीखने में आसानी होती है। लेकिन इसका तात्पर्य यह नहीं है कि किसी भाषा में प्रांतीय रूपों की या किसी दूसरी भाषा से उर्दू, फ़ारसी इत्यादि मतलब जो फ़ारसी, अरबी इत्यादि शब्दों को अनावश्यक रूप से डाल के भाषा का स्वरूप व्याघातित किया जाए। भाषा का एक मानक स्वरूप अवश्य होना चाहिए, क्योंकि एक जो मानक स्वरूप होगा वही जो तकनीकी संसाधन है उनमें भी प्रयोग किया जाएगा और उससे जो एक रूपता रहती है वो जो भाषा का मानकीकरण होता है उससे उसको व्यापक क्षेत्र की संपर्क भाषा बनाए रखना और जो उसमें तकनीकी कार्य होते हैं, मुद्रण इत्यादि होता है और जो दूरसंचार के साधनों में अधिक से अधिक उस भाषा का सफलतापूर्वक जो प्रयोग होता है वो संभव होता है। तो इससे भाषा के मानकीकरण, जब भाषा व्यापक संपर्क क्षेत्र की जो भाषा होती है, जो राजभाषा होती है, अन्य प्रांतीय जो लोग होते हैं राजकाज में हिंदी को संपर्क भाषा के रूप में अगर प्रयोग करते हैं तो उसके मानक ध्वनिगत गठन और उसकी वर्तनी इत्यादि के मानकीकरण की आवश्यकता होती है। तो इससे भाषा में मानकीकरण का भी प्रश्न उठता है। तो मानकीकरण संदर्भ भी आया है, उसका भी आपको देखना पड़ेगा। और ये मानकीकरण आप लोग जान लीजिए कि ये केवल लिखित भाषा पे लागू होता है, क्योंकि मानकीकरण से तात्पर्य है कि जो ध्वनियाँ हैं, जो लिपि चिन्ह हैं, शब्द हैं, उसमें संयुक्त संयुक्ताक्षर कैसे लिखे जाते हैं और वाक्य रचना का क्या मानक स्वरूप है, परसर्ग इत्यादि का, क्रिया रूपों का, तो वो कैसे लिखा जाता है लिखने में और वाक्य की संरचना इत्यादि, तो उस उसके जो मानक होते हैं वो मानकीकरण से संबंधित हैं। और इसमें समय समय पर अनेक समितियाँ बनी हैं, जैसे केंद्रीय हिंदी निदेशालय है और और भी समितियाँ हैं, राजभाषा अधिनियम इत्यादि के अंतर्गत भाषाई नीतियाँ व्याख्यायित की जाती रही हैं। तो वो सब आपके इस प्रश्न पत्र में पाठ्यक्रम का क्षेत्र है। शिक्षा में हिंदी एक आयाम है, हिंदी के प्रकारों के बारे में हम लोग चर्चा कर चुके हैं। एक अंतर्राष्ट्रीय संदर्भ है हिंदी का कि हिंदी केवल भारत में ही नहीं बोली जाती, भारत में तो व्यापक संपर्क क्षेत्र की भाषा है ही ये। इसके अलावा भारत से बाहर जो सूरीनाम, त्रिनिडाड और जो वियतनाम इत्यादि में, फिजी में और और भी बाहरी देशों में, अमेरिका के देशों में जो भारतीय मूल के जो निवासी हैं वो अपने सामान्य वाक व्यवहार में और विभिन्न जो सांस्कृतिक सामाजिक जो उनकी उनके कार्य हैं उसमें वो हिंदी का प्रयोग करते हैं। अनेक, चूँकि जनसंचार का इतना विकास हो गया है तो अनेक पत्र पत्रिकाएँ भी वो लोग हिंदी में निकालते हैं, बहुत से लोग विदेशों में। तो इस तरह से विदेशों में हिंदी का प्रचार हो रहा है और करीब विश्व में डेढ़ सौ विश्वविद्यालयों में अनेक भाषाई सांस्कृतिक कारणों से भी और व्यापारिक कारणों से भी हिंदी का प्रचलन बढ़ रहा है और बाहर के डेढ़ सौ से अधिक विश्वविद्यालयों में हिंदी पढ़ाई जा रही है। हिंदी पढ़ने वालों की संख्या, इसमें शोध करने वालों की संख्या निरंतर बढ़ रही है। तो इस प्रकार से हिंदी का एक अंतर्राष्ट्रीय संदर्भ है और इस संदर्भ को, इस संदर्भ का धीरे धीरे जो जनसंचार के साधन हैं, जो संप्रेषण के संसाधन हैं, उनसे और अधिक विकास होता जा रहा है। और इसीलिए इसी संदर्भ में मानकीकरण की जो आवश्यकता है वो हमारे सामने आती है, क्योंकि जो भाषा है उसको सीखना सिखाना अगर उस उसमें एकरूपता रहेगी किसी स्तर पे तो वो अधिक आसान होता है। पाठ्यचर्या में जो हिंदी हमारे यहाँ जो हिंदी भाषी क्षेत्रों में और अन्य प्रांतों में जो होती है, पाठ्यचर्या में जो भाषा नीति अपनाई जा रही है उसमें हम तीन रूप देख सकते हैं। एक तो प्राथमिक स्तर पे जो भाषा पढ़ाई जाती है, माध्यमिक स्तर पे और उच्च स्तर पे। और इसमें मूल रूप से दो रूप हैं। एक तो भाषा जो है वो शिक्षण, जो भाषा का शिक्षण होता है कि हिंदी भाषा, अंग्रेजी भाषा, भाषा के रूप में जो भाषा का शिक्षण होता है, और दूसरे माध्यम के रूप में कि मतलब अन्य विषयों की जो पुस्तकें हैं वो किस माध्यम से पढ़ाई जा रही हैं। ये दो रूपों में हम हिंदी को देख सकते हैं। तो जो प्राथमिक स्तर है, हमारे यहाँ त्रिभाषा सूत्र लागू है, तो उसमें प्राथमिक स्तर पे तो केवल मातृभाषा पढ़ाई जाती है बच्चों को, माध्यमिक स्तर पे त्रिभाषा सूत्र, उसमें तीन भाषाएं पढ़ाई जाती हैं। एक तो मातृभाषा पढ़ाई जाती है, और अगर मातृभाषा और प्रादेशिक भाषा एक ही है तो फिर प्रादेशिक भाषा अलग से नहीं पढ़ाई जाएगी, एक ही भाषा पढ़ाई जाएगी मातृभाषा और प्रादेशिक भाषा में से, तो एक हो गई मातृभाषा या प्रादेशिक भाषा। दूसरे हिंदी, और अगर जो हिंदी प्रांत हैं उनमें कोई अन्य भारतीय भाषा पढ़ाई जाएगी, ये हो गई दूसरी भाषा। तीसरी भाषा अंग्रेजी या विदेशी भाषा। तो इस प्रकार से त्रिभाषा सूत्र के अंतर्गत तीन भाषाएं पढ़ाने का ख़ास तौर से ये प्रयोजन है कि जो शिक्षा है उसके माध्यम से ही व्यक्ति भाषा सीखता है और भाषा का अपने विभिन्न सामाजिक प्रयोजनों में व्यवहार करता है। तो जब हमारे बच्चे और नवयुवक भाषा की अच्छी योग्यता धारित करेंगे तभी वो आगे अपने व्यवहार क्षेत्र में, अपने विभिन्न नौकरियों में हिंदी भाषा के माध्यम से आगे आएंगे और हिंदी की शब्दावली का, उसके विभिन्न प्रयोजनीय स्वरूपों का और अधिक विकास होगा और जो प्रांतों में आपस में जो संपर्क है वो और सुगठित ढंग से होगा। तो इसलिए जब हम किसी भाषा के विस्तार की बात करते हैं, उसके विकास की बात करते हैं, तो उस भाषा को हम किस तरह से ले रहे हैं, उसमें जो नीतियाँ हैं। और अब उच्च स्तर, माध्यमिक स्तर की बात हो गई, अब उच्च शिक्षा में जो हिंदी है उसमें उसी प्रकार की नीति अपनाई जा रही है जैसे जो राजभाषा के लिए अपनाई गई कि उन उन्नीस सौ तिरसठ में एक राजभाषा अधिनियम बना, तो उसके अनुसार तो राजभाषा भारतीय जो भारत के जो हिंदी भाषी क्षेत्र हैं उनमें छः छः प्रदेशों में तो हिंदी ही राजभाषा है, उसके अलावा कुछ संघ शासित क्षेत्रों की भाषा भी है राजभाषा। और उसके अतिरिक्त उसमें यह है कि जो विभिन्न प्रांतों की भाषाएं हैं उनके बोलने वाले भी जो आपसी व्यवहार का राजकाज का है उसमें संपर्क भाषा के लिए हिंदी का प्रयोग करते हैं। और यदि उन्हें अगर कोई दिक्कत, उसमें कोई कठिनता आती है तो सह राजभाषा के रूप में अंग्रेजी का प्रयोग हो, होना है। और 1965 से यह व्यवस्था होनी थी कि हिंदी को समृद्ध किया जा रहा था, उसमें विभिन्न पारिभाषिक शब्दावलियों का विकास हो रहा था विभिन्न समितियों द्वारा जो सरकारी बनी, और उसमें जब पर्याप्त विकास हो जाए विभिन्न प्रयोजन मूलक प्रयुक्तियों का, पारिभाषिक शब्दावली का, तो उसके बाद सह राजभाषा के रूप में अंग्रेजी को नहीं रहना था। परंतु कुछ दक्षिणी राज्यों की जो भाषाई नीतियाँ हैं, उनका जो असहयोग है, उसके कारण ये अनंत काल तक अंग्रेजी को सह राजभाषा के रूप में बनाने की जो नीति है, उसने हिंदी के जो विकास है, जो राष्ट्रीय जो अखिल भारतीय स्वरूप है, उसमें बहुत सी उसमें दिक्कतें ला दी हैं। लेकिन उनसे अगर हम लोग हिंदी के अखिल भारतीय स्वरूप जो कि हम सभी को जोड़ता है आपस में, एक जो सांस्कृतिक एकता हमारे देश में विद्यमान है, उसको अगर हम देखें तो एक एक ऐसी जो धारा है भाषा की और जो संस्कृति की, वो सभी के भीतर से, सभी संस्कृतियों में, चाहे वो दक्षिणी संस्कृतियाँ हों, पूर्व के हमारे प्रदेश हों, पश्चिम के प्रदेश हों, उत्तर के हों, वो एक जुड़ाव है, वो देश की स्वाभाविक विशेषता है, देश की भाषा की, देश की सामाजिक संस्कृति की और जातीयता की, जो जो देश की अस्मिता है, तो वो अपने में अलग है और उस पर कुछ कुछ भी आरोपित किया हुआ उसको प्रभावित नहीं कर सकता। तो इस प्रकार से हिंदी एक समृद्ध भाषा है, देश के व्यापक जनक्षेत्र की संपर्क भाषा है, जो राष्ट्रभाषा के उच्च आसन पर प्रतिष्ठित वा, वास्तव में है। वो कागजी तौर पे इस प्रकार का कोई नियम नहीं बनाया जा सकता, लेकिन जो भाषा अंतर प्रांतीय संदर्भों में विभिन्न प्रकार से संपर्क भाषा और संस्कृति की भाषा है, वो राष्ट्रभाषा है ही। अंतर्राष्ट्रीय भाषा के रूप में भी हिंदी को हम देखते हैं और हिंदी की स्थिति सबल है। अगर देखा जाए तो विश्व में जो भाषा के की दृष्टि से तीसरा स्थान है हिंदी का। तो शिक्षा माध्यम के रूप में भी हिंदी, तो शिक्षा सामग्री के रूप में तरह तरह से आज हिंदी में नए जो हमारे संचार उपकरण है उसके माध्यम से भाषा शिक्षण की जो सामग्री का निर्माण हो रहा है वह बहुत महत्वपूर्ण ढंग से हो रहा है। जो भाषा को सिखाने के चार चरण हैं भाषा को सीखने के, कि भाषा बोलना, लिखना, पढ़ना और सुनना। तो आज ऐसे ऐसे आधुनिक वैज्ञानिक उपकरण आ गए हैं जिनकी वजह से भाषा सिखाना आसान हो गया है। और जो भाषा वैज्ञानिक हैं, जो हमारे हिंदी के विशेषज्ञ हैं, उनको ये चाहिए कि जो हमारा जो ज्ञान विज्ञान है उसमें अधिकाधिक पुस्तकें जो हमारा विदेशों से जो हम सामग्री लेते हैं, अंग्रेजी भाषा में जो पुस्तकें हैं, उनका अधिक से अधिक हर ज्ञान क्षेत्र का हिंदी के में अनुवाद किया जाए, ताकि जो हमारा अंतर प्रांतीय संपर्क है, जो हमारी शिक्षा व्यवस्था है, उसमें अधिकांश जो शब्दावली है विषयों की और जो पुस्तकें हैं वो हिंदी में उपलब्ध हों, जिससे हिंदी का और उत्तर उत्तर विकास होगा। और हमारे देश की राष्ट्रीय एकता और अखंडता के लिए भी आवश्यक है कि अंग्रेजी के प्रयोग की अपेक्षा यदि हम हर क्षेत्र में हिंदी के प्रयोग को बढ़ावा दें तो वो हर प्रकार से भाषा के विकास की दृष्टि से भी और हमारे अपने राष्ट्रीय अस्मिता, हमारे अखंडता के लिए भी हर प्रकार से ये बहुत ज़रूरी है।
जो ये प्रश्न पत्र है Hindi Bhasha Itihas aur Vartman, इसकी भी वही प्रश्न पत्र संरचना होती है जैसे आपके और प्रश्न पत्रों में होती है, जो व्याख्या के बिना वाले प्रश्न पत्र होते हैं। तीन खंड होते हैं, का, खा और गा। तो का खंड में दीर्घ प्रश्न रहते हैं जो प्राय सोलह अंकों के आसपास होते हैं, पाँच प्रश्नों में से तीन करने होते हैं। खा खंड में दो प्रश्न होते हैं जो संक्षिप्त निबंधवत होते हैं, दस अंकों का एक होता है, दो में से एक करना रहता है। और एक गा खंड होता है उसमें टिप्पणी वाले प्रश्न होते हैं, तीन या चार टिप्पणी में से दो करनी रहती हैं। तो सोलह सोलह अंकों के तीन प्रश्न खंड का में दीर्घ वाले, दस प्रश्न का एक अंक खंड खा में संक्षिप्त निबंधवत, और छः छः अंकों के दो प्रश्न होते हैं टिप्पणी वाले तीसरे खंड में। तो इस प्रकार से सत्तर अंकों का प्रश्न पत्र होता है जो आपको इसमें करना रहता है। और जो पीजी डिप्लोमा है उसमें यही प्रश्न पत्र सौ अंकों का होता है। प्रश्न की प्रश्न पत्रों की जो संरचना होती है वो समान होती है कि उसमें दीर्घ और संक्षिप्त निबंधवत और टिप्पणी वाले प्रश्न होते हैं। अब आप दीर्घ प्रश्नों में देखिए, मैं क्रमशः बताती जा रही हूँ, आप लोग ध्यान से नोट कर लीजिए कि क्या-क्या प्रश्न इस पे बनते हैं इस पाठ्यक्रम पे, जो ये पाठ्यक्रम आपका है Hindi Bhasha Itihas aur Vartman. भाषा की परिभाषा देते हुए उसका स्वरूप स्पष्ट कीजिए। भारोपीय परिवार को किन दो वर्गों में बांटा गया है, इन वर्गों के अंतर्गत आने वाली भाषाओं का परिचय दीजिए। फिर Hindi Bhasha का क्षेत्र निर्धारित करते हुए उसकी उपभाषाओं और बोलियों का वर्णन कीजिए। Hindi Bhasha के उद्भव और विकास पर विस्तृत रूप से प्रकाश डालिए। भारतीय आर्य भाषाओं के विकासात्मक काल का निर्देशानुसार सविस्तार वर्णन कीजिए। हिंदी के विविध रूपों और भूमिकाओं का वर्णन कीजिए। प्रयोजनमूलक भाषा से क्या तात्पर्य है, प्रयोजनमूलक हिंदी का महत्व बताते हुए उसके विविध रूपों का वर्णन कीजिए। संपर्क भाषा के रूप में हिंदी के अखिल भारतीय स्वरूप का विवेचन कीजिए। हिंदी की संवैधानिक स्थिति पर विस्तार से प्रकाश डालिए। राजभाषा हिंदी के विकास के विविध आयामों का वर्णन कीजिए। Hindi Bhasha के मानकीकरण की समस्या पर विस्तार से विचार कीजिए। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में हिंदी के योगदान की समीक्षा कीजिए। Hindi Bhasha के आधुनिकीकरण के संदर्भ में विविध आयामों का वर्णन कीजिए। मानक हिंदी से क्या तात्पर्य है, मानकीकरण की आवश्यकताएं महत्व पर प्रकाश डालते हुए केंद्रीय हिंदी निदेशालय द्वारा Hindi Bhasha के मानकीकरण के संबंध में प्रदत्त सुझावों का वर्णन कीजिए। फिर देखिए कुछ टिप्पणी वाले प्रश्न हैं जो लघु प्रश्न भी हो सकते हैं। प्रयोजनमूलक हिंदी और सामान्य हिंदी में अंतर, प्रयोजनमूलक हिंदी और साहित्यिक हिंदी में अंतर, संपर्क भाषा हिंदी के विकास में अनुवाद का महत्व, हिंदी के अंतर्राष्ट्रीय संदर्भ, पाठ्यचर्या में Hindi Bhasha, त्रिभाषा सूत्र में हिंदी शिक्षण, उच्च शिक्षा में भाषा शिक्षण, माध्यमिक शिक्षा में हिंदी, राजभाषा अधिनियम, भाषा का आधुनिकीकरण एवं मानकीकरण। फिर कुछ लघु प्रश्न जैसे सामाजिक व्यवहार के रूप में भाषा का स्वरूप स्पष्ट कीजिए, भाषिक संरचना से क्या तात्पर्य है स्पष्ट कीजिए, भारत में बोले जाने वाले प्रमुख भाषा परिवारों का परिचय दीजिए, संप्रेषण क्या है, भाषा द्वारा यह कैसे संभव होता है, विश्व के प्रमुख भाषा परिवारों का परिचय दीजिए, भारोपीय भाषा परिवार की प्रमुख विशेषताओं पर प्रकाश डालिए, भारतीय भाषाओं की मूलभूत एकता पर एक लेख लिखिए।
फिर टिप्पणी, कुछ टिप्पणी वाले प्रश्न तैयार करिए। हिंदी खड़ी बोली का विकास, हिंदी और उर्दू की समस्या, हिंदी खड़ी बोली गद्य साहित्य का विकास, हिंदी उर्दू और हिंदुस्तानी भाषा और बोली, पाली भाषा एवं साहित्य, अपभ्रंश की भाषिक विशेषताएं, Hindi Bhasha और कंप्यूटर तकनीकी, Hindi Bhasha शिक्षण, वैदिक और लौकिक संस्कृत में अंतर, बोलचाल की भाषा और लिखित भाषा में अंतर तथा उन पर एक दूसरे का प्रभाव, Hindi Bhasha के प्रयोजन मूलक प्रकार्य इत्यादि। तो इस प्रकार से Hindi Bhasha और Itihas aur Vartman प्रश्न पत्र के अंतर्गत एक तरफ तो हम लोगों ने Hindi Bhasha के विकास का इतिहास देखा और दूसरी ओर इसके जो विकास की विभिन्न दिशाएं हैं, इसके विभिन्न जो प्रयोजन मूलक स्वरूप हैं, विभिन्न जनपदीय रूप हैं, इसकी जो बोलियां हैं और जो विभिन्न भाषाई विवाद हिंदी उर्दू और जो दक्षिण में जो विवाद है और जो राजभाषा इत्यादि अधिनियम है, जो संवैधानिक विकास है, उसका हमने अध्ययन किया। और इन प्रश्नों को आप लोग ध्यान से देखिएगा, अगर इनमें कोई दिक्कत आती है तो फ़ोन पर या कमेंट बॉक्स में आप लिखकर पूछ सकते हैं। और आपको सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, शुभकामनाएं।